Rites का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Rites जो है वो राइट का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा राइट को हम Rites कहते हैं और राइट का अर्थ होता है संस्कार, अनुष्ठान, धार्मिक संस्कार, धार्मिक उत्सव, धार्मिक रिवाज, रीति रिवाज, रस्म, दस्तूर या आचार। तो एक से ज़्यादा संस्कारों, अनुष्ठानों या आचारों को हम Rites कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि वह रहस्यवादी संस्कारों और समारोहों में रुचि रखता है तो आप कहेंगे he is interested in mystic rites and ceremonies. He is interested in mystic rites and ceremonies. या अगर आप ये कहना चाहें कि ये पारंपरिक संस्कार केवल गांव की महिलाओं द्वारा किए जाते हैं तो आप कहेंगे these traditional rites are performed only by the women of the village. These traditional rites are performed only by the women of the village.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।